Hello students, welcome to Faisal Concepts. Students, आज की वीडियो में जो टॉपिक हम डिस्कस करने वाले हैं उसका नाम है big data. सबसे पहले हम देखेंगे कि big data क्या है, big data के अंदर क्या-क्या चीज़ें आती हैं, वो सारी चीज़ें हम आज के लेक्चर में कवर करेंगे। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं कि big data हमारे पास कौन सा डाटा होता है। Big data के अंदर हमारे पास ऐसे डाटा सेट्स आ जाते हैं जो कि बहुत ज़्यादा लार्ज हैं या बहुत कम्प्लेक्स हैं कि हम उनको ट्रेडिशनल मेथड से स्टोर नहीं कर सकते, एक्सेस नहीं कर सकते, एनालाइज नहीं कर सकते और या फिर हम उन डाटा सेट्स को ब्रेक डाउन नहीं कर सकते। काफ़ी एक्सपेंसिव होता है ये तमाम काम उस डाटा सेट पे करना। तो ऐसे डाटा सेट्स को हम big data कहते हैं, राइट। तो अब हमारे पास चूँकि डाटा के अंदर बहुत सारी हिडन वैल्यूज़ होती हैं, तो अब ऑर्गेनाइजेशंस तो चाहती हैं कि यार इस डाटा से मुझे ये इंफॉर्मेशन चाहिए, तो अब उसको जो है मज़ीद एक्सप्लोर करने के लिए डिफरेंट टेक्नोलॉजीज़ और डिफरेंट अप्रोचेज़ यूज़ करते हैं कि भाई इससे मुझे जो जो डाटा इसमें जो हिडन वैल्यू है वो मुझे चाहिए, तो वो उसके लिए यूज़ करते हैं डिफरेंट एनालिटिकल टूल्स और मेथड्स, राइट। तो ये सारा डाटा हमारे पास आ जाता है big data. अब मज़ीद अगर हम big data को देखें तो big data कोई भी ऐसा डाटा जो कि मैनेज करना या जिससे वैल्यू एक्सट्रैक्ट करना मुश्किल हो या एक्सपेंसिव हो, ऐसे डाटा को हम big data कहते हैं। अब big data जो है हमारा थ्री वीज़ के ऊपर बेस करता है। थ्री वीज़ क्या है? Volume, velocity, variety and complexity. इन तीन वीज़ के ऊपर हमारा big data जो है वो बेस करता है। वॉल्यूम क्या है? That is the size of the data. और वेलोसिटी क्या है कि अब उसकी वेलोसिटी क्या है, स्लो डाटा है, फास्ट डाटा है, तो ये सारी चीज़ें हमारे पास रियल टाइम डाटा ये वेलोसिटी में आ जाती हैं। और डिफरेंट वैरायटी, वैरायटी की बात कर लें तो डिफरेंट सोर्सेज से डाटा आ रहा है जो कि डिफरेंट फॉर्मेट्स का है, डिफरेंट क्वालिटीज़ का है, डिफरेंट स्ट्रक्चर्स का है। यहाँ पर अब हम देखते हैं कि ये थ्री वीज़ वेलोसिटी के अंदर हमारे पास किस किस्म के डाटा आते हैं। अगर सबसे पहले वॉल्यूम की बात कर लें तो साइज़ ऑफ द डाटा है कि किलो बाइट्स में है, मेगाबाइट्स, गीगाबाइट्स, टेराबाइट्स या पिकोबाइट्स में है, तो ये साइज़ ऑफ द डाटा आ गया। वेलोसिटी की बात कर लेते हैं तो वेलोसिटी में हम देखते हैं कि हमारे पास रियल टाइम डाटा है या नॉन रियल टाइम डाटा है, फास्ट स्ट्रीमिंग डाटा है, कौन सा डाटा है, तो ये सारी चीज़ें हमारे पास डाटा वेलोसिटी के अंदर आ जाती हैं। अब अगर हम डाटा वैरायटी की बात कर लेते हैं तो हमारे पास डिफरेंट सोर्सेज से डाटा आ रहा है of the different structures, different formats. यहाँ पर आप देखें वीडियो फाइल्स, फोटो, वेब और रिपोर्ट्स हैं, सी एम एस फाइल्स हैं, ऑडियो फाइल्स हैं, मार्केटिंग ऑटोमेशन है। तो डिफरेंट वैरायटी आ जाती है डाटा फॉर्मेट्स की और स्ट्रक्चर की। तो ये सारी हमारे पास आ जाती हैं डाटा वैरायटी में। तो ये थ्री वीज थी जो big data में इन्वॉल्व हैं, data volume, data velocity, data variety. तो ये था हमारा लेक्चर big data के ऊपर। आई होप सो आपको अब समझ में आ गया होगा कि big data क्या है, थ्री वीज का उसमें क्या कॉन्सेप्ट है। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं और अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे दिए गए सब्सक्राइब के बटन पर लाजमी क्लिक करें ताकि हमारे आने वाली हर हेल्पफुल वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके।